सब्सक्राइब करें Pakistani Drama Sins चैनल को और दबाएं इस बेल के आइकन को ताकि आप हमारी वीडियो देखें सबसे पहले। भाई लोग, मैं अपनी हर वीडियो में कहता हूं कि ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके एंटरटेनमेंट के लिए होती है, ना कि किसी की बुराई करने के लिए, इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा दिल पर ना लें। Thank you.
वो ऐसी है जुदा।
इस सीन में गुल जब अपनी माँ से गुस्सा होकर यहाँ से जाने लगती है तब इस टेबल के ऊपर ये पानी वाला जग पड़ा होता है और फिर जब गुल अपनी माँ से माफ़ी मांगने के लिए आती है तो वो जग वहाँ से गायब हो जाता है। हसन जब यहाँ पर गुल को चमाट मारता है तब हसन का हाथ गुल के फेस के साथ जरा सा टच भी नहीं होता, लेकिन गुल को देखो ये मुंह फेर कर तो ऐसे खड़ी होती है जैसे इसे बड़े जोर की लगी हो।
Really?
गुल जब यहाँ पर नींद से उठकर यहाँ से जाने लगती है तब इसके बालों पर कोई भी क्लिप लगा हुआ नजर नहीं आता, लेकिन जैसे ही गुल चलकर यहाँ पर आती है तो इसके बालों पर यह क्लिप जादू से आ जाता है। क्या मुन्ना भाई, इतना जल्दी इतना बड़ा जादू हो सकता है? ये साफ नजर आ रहा है कि गुल के ये वाले हाथ में कोई भी ब्लैक कलर का धागा बंधा हुआ नजर नहीं आता, लेकिन जैसे ही गुल चलकर बाहर आती है तो इसके हाथ में ये धागा पता नहीं कहाँ से आ जाता है। और फिर जब गुल चलकर रूम की सफाई करने के लिए आती है तो इसके हाथों में दोबारा से कोई धागा बंधा हुआ नजर नहीं आता। यहाँ पर गौहर को देखो, जब ये मजे के साथ फोन पे बात कर रही होती है तब इसके ये वाले हाथ में सिर्फ एक कंगन ही होता है और कोई चीज नजर नहीं आती, लेकिन जैसे गौहर चलकर अफशा के पास आती है तो इसके हाथ में ये चूड़ियां पता नहीं कहाँ से आ जाती हैं। भाई लोग, वीडियो पसंद है तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर कर दो। ऐसी वीडियो मजीद देखने के लिए Pakistani Drama Sins चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।